हेलो दोस्तों, Electrical technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के द्वारा हम सीखेंगे कि किस प्रकार से हमारा जो street light होती है उसको पावर सप्लाई का डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं और street light जो होती है उसको किस प्रकार से Timer के द्वारा ऑन और ऑफ करते हैं। ठीक है दोस्तों ये हमारा street light हो गया। ठीक है, अब हमें इस street light को क्या करना है, पावर सप्लाई देना है। तो देखिए दोस्तों, पावर सप्लाई देने के लिए हम क्या करते हैं, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक 4 पोल का MCB use करेंगे और इसके अर्थ फॉल्ट प्रोटेक्शन से बचाने के लिए एक RCCB use कर रहे हैं। ठीक है, और उसके बाद इसको ऑन और ऑफ करने के लिए हम Contactor यूज़ कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हम Contactor क्यों यूज़ कर रहे हैं? दोस्तों यहाँ पर हम Contactor इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि हमारा जो street light है उसको Timer के द्वारा ऑपरेट कराना है, इसलिए हमने यहाँ पे Contactor का यूज़ करें इस street light को ऑन और ऑफ कराने के लिए। ठीक है, अभी देखिए यहाँ पर आप चाहें तो MCB use नहीं कर सकते हैं, लेकिन मैंने यूज़ किया हूँ क्योंकि यहाँ पर आपको street light के लिए ओवर करंट के प्रोटेक्शन भी हो जाएगा और शॉर्ट सर्किट का भी प्रोटेक्शन मिल जाएगा। ठीक है, RCCB हमारा अर्थ फॉल्ट का प्रोटेक्शन दे ही रहा है। ठीक है, अभी चलिए दोस्तों, इसका सबसे पहले हम पावर Wiring करते हैं। तो देखिए, पावर Wiring करने के लिए क्या करते हैं, सबसे पहले हमारा जो MCB है उसमें पावर सप्लाई कनेक्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर हमने न्यूट्रल सप्लाई दे दी है और 3 फेज सप्लाई दे दी है। ठीक है, अभी हम क्या करेंगे, हमारा जो RCCB है इसमें भी वायर को कनेक्ट कर देते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट कर दिया और यहाँ पर 3 फेज सप्लाई कनेक्ट कर दिए। अभी देखिए, ये जो हमारा Contactor होता है इसमें L1, L2 और L3 होता है। इन तीनों टर्मिनल पे हम क्या करते हैं, पावर सप्लाई देते हैं। ठीक है, ये जो NC contact है उसमें हम ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर हम केवल पावर कॉन्टैक्ट को यूज़ करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने पावर सप्लाई को कनेक्ट कर दिया। यहाँ पर मैंने 3 street light ही यूज़ किया। ठीक है, यहाँ पर बहुत सारे street light होते हैं, तो उसको क्या करना होता है, आपको हर एक street light को इक्वली डिवाइड करना होता है। यानी कि मान लो कि आपके पास टोटल 9 street light है। ठीक है, तो आप क्या करेंगे, 3 street light को एक फेज सप्लाई, 3 को एक फेज सप्लाई और 3 को एक फेज सप्लाई देंगे। ठीक है, यानी कि इक्वल में आपको फेज सप्लाई को डिवाइड करना है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ कि इन तीनों street light को एक एक फेज सप्लाई दे रहे हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, इस वाले street light को मैंने आर फेज सप्लाई दे दिया। ठीक है, अभी जो दूसरा street light है इसको मैंने वाई फेज दे दिया और तीसरा street light को बी फेज दे दिया। ठीक है दोस्तों, अब जो हमारा street light है उसको पावर सप्लाई मिल गई है। अभी हमें इसको न्यूट्रल सप्लाई देना है। तो न्यूट्रल सप्लाई के लिए क्या करेंगे, ये जो न्यूट्रल पॉइंट है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो street light है उसमें कनेक्ट कर देंगे। देखिए ये जो हमारा street light है इसको फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई मिल गया। अभी क्या है, ये जो हमारा दूसरा street light है इसको भी फेस और न्यूट्रल सप्लाई चाहिए, तो इसको भी न्यूट्रल सप्लाई से कनेक्ट कर दिए और ये वाले street light को भी न्यूट्रल सप्लाई से कनेक्ट कर दिए। देखिए यहाँ पर हमारा जो street light का पावर Wiring है वो कनेक्ट हो चुका है। ठीक है दोस्तों, देखिए ये जो हमारा street light है, यहाँ पर हम यदि इंडिकेंडेंसी लैंप यूज़ करते हैं तो हमें केवल फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई देना पड़ता है। लेकिन यदि यहाँ पर HPMV lamp या फिर HPSV lamp use कर रहे हैं तो हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, चौक इग्नाइटर भी यूज करना पड़ता है और कैपेसिटर भी लगाते हैं। ठीक है, तो उसका कंट्रोल Wiring मैंने यहाँ पे बताया नहीं हूँ। दोस्तों यदि आपको HPMV lamp का या फिर high pressure sodium vapour lamp जो होती है उसका कनेक्शन किस प्रकार से करते हैं उसके बारे में नहीं मालूम, तो दोस्तों उसके लिए आप हमारा जो एक वीडियो है HPMV lamp का Wiring किस प्रकार से करते हैं उसको देख लीजिएगा, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। ठीक है दोस्तों, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर कंट्रोल जो वायर होती है उसको प्रोटेक्शन के लिए हम एक MCB use कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ पर हमने 2 पोल MCB use कर लिया है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर हम एक selector switch भी यूज़ करेंगे। ठीक है, ये selector switch क्या काम करेगा, यदि हमें ऑटो में ऑन करना है यानी कि Timer के द्वारा ऑन करना है तो इस selector switch को ऑटो में डाल देंगे, और यदि हमें इसको मैनुअली ऑन करना है तो हम मैनुअल में कर देंगे। मैनुअल में जैसे करेंगे तो हमारा जो street light है वो ऑन हो जाती है। ठीक है, और ऑटो में करेंगे तो Timer के द्वारा ऑन होगा। ठीक है दोस्तों, इसके बाद हम एक Timer यूज़ करेंगे। ये Timer क्या करेगा, जितना टाइम हम सेट करेंगे उस टाइम के हिसाब से हमारा जो street light है उसको ऑन और ऑफ करेगा। ठीक है दोस्तों, कंट्रोल Wiring करने के लिए क्या करते हैं, देखिए ये जो हमारा कंट्रोल MCB है इसमें सबसे पहले हम क्या करते हैं, इनपुट पावर सप्लाई दे देते हैं। तो देखिए ये वाला जो वायर है इसमें हम एक वायर को कनेक्ट करके इस MCB के साथ कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, अभी क्या हुआ, इस MCB को फेज सप्लाई मिल गया। अब न्यूट्रल सप्लाई के लिए क्या करते हैं, न्यूट्रल वाले टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके इसके साथ कनेक्ट कर देंगे। अभी जो हमारा MCB है इसको फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई इनपुट टर्मिनल में मिल गया। ठीक है, अभी हमें क्या करना है, इसके आउटगोइंग वाले टर्मिनल से हम एक वायर को कनेक्ट करके इस selector switch के जो कॉमन टर्मिनल होता है उसमें कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, ओके दोस्तों, इस वीडियो का PDF file यानी कि ये जो हमारा street light है उसका कंट्रोल Wiring और पावर Wiring का डायग्राम मैं एक PDF file बना के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से उसको डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों अभी देखिए हम क्या करते हैं, ये जो हमारा selector switch है इसको क्या करेंगे, हम ऑटो में डालेंगे। ठीक है, ऑटो में डालने के बाद क्या करते हैं, वायर जो जहाँ पे हमने कनेक्ट किए थे कॉमन टर्मिनल से, वहाँ से लेके जिस टर्मिनल पे कंटिन्यूटी आएगा, ये जो हमारा selector switch होता है उसको ऑटो में डालने के बाद जिस टर्मिनल पे कंटिन्यूटी आती है उस टर्मिनल से हम क्या करते हैं, एक वायर को कनेक्ट करते हैं, और उस वायर को क्या करेंगे हम इस Timer के एनो कॉन्टेक्ट में या फिर कॉमन टर्मिनल पे कनेक्ट कर देते हैं। दोस्तों ये जो हमारा Timer है इसको हम एनो कॉन्टेक्ट यूज़ करेंगे। ठीक है, अभी हमने क्या किया, इस वायर को हमने ये जो हमारा Timer है उसके एनो कॉन्टेक्ट पे कनेक्ट कर दिया, यानी कि एक नंबर टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दिया। ठीक है, अभी देखिए ये जो Timer है वो Timer कैसे वर्क करता है। इस Timer को दो चीज़ें चाहिए, जैसे कि पहला, इस Timer को ऑपरेट कराने के लिए पावर सप्लाई। पावर सप्लाई को हम कहाँ कनेक्ट करेंगे, यहाँ पर L और N लिखा हुआ है। L वाले टर्मिनल पे फेज सप्लाई और N वाले टर्मिनल पे न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट करते हैं। ठीक है, तो हमने क्या किए, यहाँ पर जो वायर हमने लेके आए थे selector switch के द्वारा, इसमें एक वायर को लूप करके इस L वाले टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दिए, यानी कि इस Timer के कॉइल में हमने फेज सप्लाई कनेक्ट कर दी। अभी देखिए यहाँ पर हमने एनओ कॉन्टैक्ट यूज़ किया है, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, ये जो कॉमन टर्मिनल है उस कॉमन टर्मिनल पे एक वायर को कनेक्ट करेंगे, इसको सीधे ही हमारा जो Contactor है उसके A1 terminal के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। ये जो हमारा लाइटें हैं इसको हमें मैनुअली भी ऑन करना है, यानी कि Timer के द्वारा ऑन नहीं करना है, हमें मैनुअली ऑन करना है। तो मैनुअली ऑन करने के लिए Wiring कैसे करेंगे, देखिए ये जो हमारा selector switch है इसको क्या करेंगे, मैनुअल पोजीशन में डाल देंगे, ठीक है। और क्या करेंगे, तो ये जो वायर कनेक्ट किए थे उस वायर के द्वारा यहाँ पर जो टर्मिनल्स हैं उनमें कंटिन्यूटी करेंगे। जिस टर्मिनल पे कंटिन्यूटी आती है उस टर्मिनल के साथ एक वायर को कनेक्ट करेंगे और उसको क्या करेंगे, यहाँ पे लूप कर देंगे, यानी कि हमने क्या किए, इस A1 terminal के साथ कनेक्ट कर दिए, ठीक है। तो क्या हो गया, जब हम इस selector switch को मैनुअल में डालेंगे तो यहाँ से पावर सप्लाई चली जाएगी और ऑटो में डालेंगे तो यहाँ से जाएगी और Timer के द्वारा ऑपरेट होकर इस Contactor में चली जाती है, ठीक है दोस्तों। अभी देखिए ये जो हमारा Timer है इसको फेज सप्लाई दे दिए और Contactor को भी फेज सप्लाई दे दिए। अभी इन दोनों को हमें न्यूट्रल सप्लाई देना है। तो न्यूट्रल सप्लाई के लिए क्या करेंगे, ये जो हमारा MCB है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से हम एक वायर को लूप करते हैं और इसको क्या किए, हमने यहाँ पर जो Timer है उसके न्यूट्रल टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दिए, ठीक है। अभी हमारा जो Timer है उसको फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई दोनों मिल गए। अब क्या करेंगे, यहाँ पर एक लूप करेंगे और लूप करने के बाद हमारा जो Contactor है उसके न्यूट्रल सप्लाई दे देंगे। तो दोस्तों ये जो हमारा पावर Wiring और कंट्रोल Wiring था वो कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि किस प्रकार से ये जो हमारा street light है वो वर्क करता है, ठीक है। अभी देखिए ये यदि हमें इस street light को ऑन करना है तो क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले ये जो MCB है 4 पोल वाली इसको ऑन करना पड़ेगा और ये जो RCCB है इसको भी ऑन करना पड़ती है, ठीक है। अभी देखिए पावर सप्लाई क्या हुआ, यहाँ तक आ गया। अब हम इस Contactor को ऑन करेंगे तो हमारा street light ऑन होगी, ठीक है। अब इसको ऑन करने के लिए हमारे पास दो ऑप्शन है, ठीक है। सबसे पहले क्या करना है, मैनुअली ऑन करना है तो इस selector switch को मैनुअल पे कर देंगे और यदि Timer के द्वारा ऑन करना है तो इस selector switch को ऑटो में डाल देंगे, ठीक है। मैनुअल में डालेंगे तो सीधा पावर सप्लाई यहाँ से आते हुए सीधे इस Contactor को ऑन कर देगा और यदि ऑटो में करते हैं तो क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ से आएगी और Timer के ऑपरेट होने के बाद जितना टाइम हम सेट करेंगे उस टाइम के हिसाब से यहाँ पर जो NO NC contact है वो चेंज होते हैं। जैसे ही हमारा NO contact NC बनता है तो क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होगा और इस Contactor में चली जाती है, ठीक है। तो जैसे ही पावर सप्लाई यहाँ पे आएगी तो हमारा Contactor ऑन होगा। ऑन होने से क्या होगा, ये जो हमारे पावर टर्मिनल्स है वो कनेक्ट हो जाते हैं और हमारा जो street light है वो ऑन हो जाएगा। दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।